नमस्कार साथियों साथियों इस समय आप अपनी स्क्रीन पर डीपीआई द्वारा जारी एक काफी महत्वपूर्ण पत्र देख रहे हैं। पत्र समस्त जिला परियोजना समन्वयक के लिए जारी हुआ है। इसका विषय यदि हम देखें, समग्र शिक्षा योजना अंतर्गत पदस्थ शिक्षक जिनका PFMS link DigiGov Portal पर वेंडर के रूप में रजिस्ट्रेशन किया गया है, उनकी यूनिक आईडी प्रविष्टि करने के संबंध में, यानी कि ऐसे शिक्षक साथी जो DigiGov Portal पर वेंडर के रूप में रजिस्ट्रेशन रजिस्टर्ड हैं, उनकी यूनिक आईडी भी अब वहां पर प्रविष्ट की जानी है। आइए पत्र का बारीकी से अवलोकन करते हैं। शिक्षा योजना के अंतर्गत पदस्थ शिक्षकों को प्रशिक्षण संबंधी एवं अन्य राशियों के भुगतान किए जाने होते हैं। इस हेतु जिले में पदस्थ शिक्षकों को PFMS linked DigiGov Portal पर वेंडर के रूप में रजिस्ट्रेशन किया गया है, परंतु डिजीगॉव पर दर्ज वेंडर डाटा में एजुकेशन पोर्टल पर दर्ज यूनिक आईडी प्रविष्ट नहीं की गई है, जिससे डिजीगॉव से शिक्षकों को एजुकेशन पोर्टल एवं शिक्षा मित्र ऐप से संबंधित कुछ प्रकार के जैसे प्रशिक्षण, टैबलेट की राशि आदि के भुगतान करने में समस्या हो रही है। उक्त के संबंध में निर्देशित किया जाता है कि PFMS link DigiGov Portal पर वेंडर के रूप में दर्ज शिक्षक के डाटा में एजुकेशन पोर्टल पर यूनिक आईडी को वेंडर रजिस्ट्रेशन की एड्रेस टू फील्ड में प्रविष्ट किया जाना है, यानी कि वेंडर रजिस्ट्रेशन का जो एड्रेस टू फील्ड का फोल्डर है उसमें प्रविष्ट करना है। वेंडर के रूप में जिस आईएएस से शिक्षकों का रजिस्ट्रेशन कार्य किया गया है, उक्त आईएएस द्वारा उक्त अनुसार कार्य 10 जुलाई 2023 तक पूर्ण किया जाना सुनिश्चित करें। तो आप समझ सकते हैं, राज्य शिक्षा केंद्र से ये काफी महत्वपूर्ण पत्र जारी हुआ है। ऐसे शिक्षक जो वेंडर के रूप में रजिस्टर हैं, उनकी यूनिक आईडी भी अब PFMS link DigiGov Portal पर रजिस्टर की जानी है। तो साथियों, ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एवं नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।